Welcome to my YouTube channel Learning with Dignity. My name is Garima. आज हम कर रहे हैं class eighth English NCERT Honeydew की eight poem on the grasshopper and cricket. This poem is written by the poet John Keats. So let's start. Unlike the ant and the cricket which tells a story, this is a nature poem. जैसे कि हम लोगों ने पहले एक पोएम पढ़ी थी आंट एंड द क्रिकेट, वो एक कहानी बताती है कि उसमें पोएट ने क्रिकेट को फोर लेग्ड की बजाय टू लेग्ड यानी ह्यूमन बीइंग से कंपेयर किया है। लेकिन ये जो पोएम है ये नेचर पोएम है, प्रकृति से रिलेटेड है। In it the grasshopper and cricket do not appear as character in a story. और इस कविता में ग्रास होपर और क्रिकेट कोई भी स्टोरी के कैरेक्टर नहीं हैं, कोई भी स्टोरी के पात्र के जैसे नहीं हैं। Rather they act as symbol, बल्कि इसमें वो एक सिंबल की तरह हैं, उनको सिंबॉलिक क्रिएचर की तरह यूज़ किया गया है। ईच सजेस्टिंग समथिंग एल्स, दोनों ही कुछ अलग अलग सजेस्ट कर रहे हैं। Read the poem and notice how the poetry of earth keeps on through summer and the winter is never ending song. और आप इस पोएम को पढ़िए तो आपको महसूस होगा जो earth of poetry, poetry of earth है वो कभी भी नहीं रुकता, चाहे गर्मी हो या सर्दी हो, वो सॉन्ग निरंतर चलता ही रहता है और कभी भी ख़त्म नहीं होता। कौन गाता है उस गाने को? The poetry of earth is never dead. जो पोइट्री ऑफ अर्थ है वो कभी ख़त्म नहीं होती है। When all the birds are faint with the hot sun, चाहे कितना भी तेज़ सूरज चमक रहा हो, सारी की सारी चिड़ियाँ अपना आसरा ढूँढने लगती हैं, ठंडी छाया छाया ढूँढने लगती हैं पेड़ों में, और वो घोंसले में चली जाती हैं। लेकिन आपको एक फिर भी आवाज़ आएगी, वो आवाज़ किसकी है? वो आवाज़ है ग्रास होपर की। ग्रास होपर यानी टिड्डा। ही टेक्स द लीड. जिस समय सारे लोग पस्त होके अपने अपने छाया ढूंढ लेते हैं, अपना अपना आसरा ढूंढ लेते हैं, उस समय ग्रास होपर जो है वो लीड लेता है और उस आवाज़ को, उस सॉन्ग को जारी रखता है। In summer luxury he has never done with his delights, for even tired out with fun he rest at ease beneath some pleasant weed. और जब वो थक जाता है अपना मज़ा करके, तब वो रेस्ट कहाँ करता है? जो वीड्स होते हैं, अनवांटेड प्लांट, यानी जो छोटी छोटी झाड़ियाँ होती हैं, वहाँ पर उसके नीचे जाकर वो थोड़ा सा आराम करता है। लेकिन इस सॉन्ग को कभी भी बंद नहीं होने देता। प्रकृति का ये सॉन्ग हमेशा चलता रहता है। The poetry of earth is ceasing never, कभी भी स्टॉप नहीं होती। सीज मतलब स्टॉप। तो ये जो पोइट्री ऑफ अर्थ है वो कभी भी नहीं रुकती है, कभी भी ख़त्म नहीं होती है। On a lone winter evening when the frost, जब जाड़े का समय होता है, तब जब शाम का वक्त होता है और फ्रॉस्ट यानी बर्फ़ गिर रही होती है और सारे तरफ सन्नाटा होता है। Has wrought a silence from the stone there shrill, जब सब तरफ सन्नाटा होता है तो एक चट्टान के पीछे से श्रिल की आवाज़ आती है। ये कौन गा रहा होता है? ये क्रिकेट होता है, झींगुर। ये गाना क्रिकेट गाता है। इन वार्मथ इंक्रीजिंग एवर, और समय के साथ उसका गाना बढ़ता ही जाता है। And seems to one in drowny Ness half lost. Drowsiness मतलब होता है कि कोई नींद में हो। The grasshopper among some grassy hills, और ग्रास होपर जो है वो कुछ ग्रासी हिल्स पर पाया जाता है। यानी पोएट जो हैं इसमें ये बताना चाहते हैं कि समर में ग्रास होपर इस सॉन्ग को जारी रखता है और विंटर में क्रिकेट जो है वो इस सॉन्ग को जारी रखता है, मगर कभी भी प्रकृति के इस गाने का अंत नहीं होने देता। और उन्होंने इन दोनों को ही सिंबॉलिक क्रिएचर की तरह यूज़ किया है कि किस तरह से ये प्रकृति में निरंतर चलते रहते हैं। देखने में तो ये दोनों जीव जो हैं एक जैसे होते हैं, ग्रास होपर और क्रिकेट, लेकिन दोनों का कार्य अलग-अलग समय पर अलग-अलग होता है। सो, ये जो पोएम थी वो नेचर वाइज थी, नेचर पे बेस्ड थी। ग्लॉसरी देख लेते हैं। रॉट, ब्रॉट अबाउट, लाया गया। तो यहाँ पर बताया गया था ना कि कौन साइलेंस में आवाज़ लाया है, ब्रॉट अबाउट। श्रिल्स होता है come through loud and clear, कोई ध्वनि जो है साफ और तेज़ होती है तो उसे बोलते हैं श्रिल। तो ये पोएम का एक्सप्लेनेशन हो गया और इसके ग्लोसरी भी हो गई। और आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए। पसंद आया तो लाइक का बटन प्लीज़ दबाइए और thank you. पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।